हेई गाईज, वाट्स आप, सो, टैटू, टैटू एक आर्ट है, जो जिन्दिगी बर आपके बॉड़ी में रहेगी, इसलिए हमेशा टैटू करवाने से पहले कुछ चीजों का ध्यान में रखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि जलबाजी के चक्कर में अगर आपने कुछ एक ऐसा टैटू बनवा लिया, जो आपको नहीं बनवाना चाहिए था, तो आप जिन्दिगी बर उस टैटू को लेकर परिशान रहोगे, इसलिए अगर आप टैटू करवाने का सोच रहे हो, तो इस वीडियो को एंट तक देखते रहो, क्योंकि आज मैं आपको 6 टैटू जिसे टैटू करवाने से पहले आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए, उससे पहले अगर आप लबदा की ये पहली वीडियो देख रहे हो, तो एक चीज़ मैं आपको बता दू कि मैं वीडियो सिर्फ उन भाईयों के लिए बनाता हूं, जो भाई डाक स्किन या साबले हैं, क्योंकि इस चैनल का मोटीव है कि मेरे तरह जितने भी डाक स्किन या साबले लड़के हैं, वो अपना बेस्ट वर्दन बन सके हैं, तो वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को प्लिस लाइक कर देना, और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, दिपक शाओ आउन स्किन पर कलर वाले टैटू सही से विजिवल नहीं होते, जिसके वज़े से एक टैटू का जो मिनिंग होता है, वो सही से पोट्रे नहीं हो पाता, इसलिए हमेसा ऐसा टैटू करवाना, जिसमें या तो सिर्फ ब्लैक कलर यूज हुआ हो, या तो ब्लैक और वाइड या ब्लैक और वाइड वाले टैटू हमारे स्किन टोन पर बहुत सेक्सी लगते हैं, दूसरा टिप है, कभी भी अपने गर्फरेंड या बॉइफरेंड के नेम का टैटू मत करवाना, क्योंकि ये किसी को नहीं पता, क्योंकि कब कौन सा घरी आपको किस मोर पर ले आए, य आपको बस वान कर रहा हूं, क्योंकि अगर आपने अपने गल्फरेंड का नेम का टैटू करवा लिया, और दो तिन साल बात, या फिर चार पांच साल, छे साल बात, अगर आप लोग का ब्रेक अप हो गया, जो कि I know कि नहीं होगा, बट फिर भी अगर हो गया, तो आप बह आया था, फिर बीच में लायन फेस के टैटू का ट्रेंड आया था, और इस ट्रेंड के चकर में बहुत से लड़कों ने सेम टैटू बनवा लिया था, बिना कुछ सोचे समझे, बट आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि टैटू आपके बाड़ी में मरते दम तक रहेगी, इसलिए हमेशा ऐसा टैटू बनवाना जो आपके character को define करे, that who you are, जैसे अगर आप बहुत chill minded person हो, तो ऐसा टैटू बनवाना जो chill minded को define करे, सेम उसी तरह अगर आप बहुत aggressive और bold हो, तो ऐसा टैटू बनवाना जो aggressiveness और boldness को define करे, और अगर आप गुस्से वाले strict person हो, तो टैटू बनवाना जो strictness को define करे, और अगर आप calm person हो, तो जो टैटू calmness को define करे, वो टैटू बनवाना, और ये चीज़ टैटू artist आपको अच्छे समझा पाएंगे, simply tattoo artist के पास जाना और उसे कहना कि मेरा ऐसा character है, मैं calm minded या फिर aggressive या फिर chill minded person हो, तो आप मुझे कोई ऐसा टैटू suggest करे, जो मेरे character को define करे, फिर वो tattoo artist आपको आपके character के मुताबिक 10 या 20 tattoos दिखाएंगे, तो आपको जो tattoo उसमें से पसंद हो, वो करवा लेना, चौता tip है, कभी भी अपने neck और अपने hand में tattoo मत करवाना, इन शोट कोई भी ऐसा जगा पर tattoo मत करवाना, जिसे एक full sleeve shirt पहने के बाद वो visible हो, जैसे माल लो, अगर अपने हाथ में tattoo करवाया, तो एक full sleeve shirt के sleeve को पूरा खोल कर पहने के बाद भी वो tattoo visible होगा, सेम ऐसा neck पर भी tattoo करने से, shirt पहने के बाद वो visible होता है, और आपको दो पता ही है, कि ऐसे बहुत से job sector, खास करके government job sector में, visible tattoo allow नहीं होते तो इसलिए अगर आपने कसम खा लिया, कि आप अपने जिन्देगी भर में कभी भी job नहीं करोगे, तो फिर आप चाहो तो अपने neck, अपने hand या फिर किसी भी visible area में tattoo करवा सकते हो, बट अगर आप future में job करना चाते हो, तो अपने neck और hand में tattoo मत करवाना, neck और hand के अलावा भी बहुत सी जगा है, जहां आप tattoo करवा सकते हो, जैसे chest, back, shoulders, arms, और इसी से related हमारा पाच्वा tip है, कि गलती से भी अपने face और अपने lower back पर tattoo मत करवाना, पताने लोग अपने face पर tattoo क्यों करवाते हैं, face पर tattoo मुझे तो अलगी level का छप्रिनेस लगता है, और हम brown mundes को तो ग जलती से भी tattoo मत करवाना, and finally 6th tattoo tip है, हमेशा एक well-reputated tattoo पालर में जाकर ही tattoo करवाना, किसी भी roadside tattoo shop पर जाकर tattoo मत करवाना, क्योंकि पहली बात कोई भी roadside tattoo shop पर कोई भी professional tattoo artist नहीं होता, और दूसरी बात roadside tattoo shop वाले जो सुई को use करते हैं tattoo बनाने के लिए, उस सुई को वो change न ना बना ले, और ये एक बहुत बरा रिस्क है, इससे दूसरे का infection तीसरे में फैलता है, और इससे छोटी मोटी problem नहीं, आपको AIDS तक हो सकती है, इसलिए हमेशा एक well-reputated tattoo shop पर जाकर ही tattoo करवाना, हर well-reputated tattoo shop का Instagram पर एक page होता है, तो पहले Instagram पर उस shop के page पर जाना, और उसके काम को अच्छे से analyze करना, फिर उस shop पर जाकर अपना tattoo करवाना, और एक bonus टिप बताना चाहता हूं, कि जब आप tattoo artist को जाकर अपने character के बारे में बताओगे, और आपके character के मुताबिक जब वो tattoo artist आपको एक tattoo suggest करे, और उस tattoo का budget अगर आपके budget से बहुत ज्यादा हो, तो सस्ते के चकर में कोई और tattoo मत करवा लेना, वही tattoo करवाना, जो वो tattoo artist बोले, भले ही उसका budget अभी आपके budget से बाहर हो रही है, बट वही tattoo बनवाना, अभी मत बनवाओ, धिरे धिरे पैसा इखटा करो, कुछ मैंने बाद बनवा लेना, बट वही tattoo बनवाना, क्यूंकि जैसा मैंने आपको कहा, कि tattoo मरते दम तक आपके body पर रहेगी, इसलिए वही tattoo बनवाना, जो आपकी character को define करे, भले ही वो कितना ही महंगा क्यूं ना हो, इसलिए करवाना हो तो अच्छे से करवाना, या तो मत करवाना, तो ये थे वो 6 tattoo tips पर brown moondays, जो tattoo करवाने से पहले, आपको हमेशा याद रखना चाहिए, तो ये थी आज की वीडियो, वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को like कर देना, और अगर आप dark skin या साबले हो, तो इस चैनल को subscribe कर देना, और बगल में घंटे को भी रवा देना, और Instagram पर follow करना मत बुलना, दीपक शाव official के नाम से है, link और आप, और magist zen Gemma बुलना, या झाल को भीडियो पस्ता बاتस हा। झाल झाल